क्या आप भी अपने क्रेडिट कार्ड पेमेंट को लेकर के बहुत ज्यादा परेशान हैं और आप सोच रहे हैं कि कहां से मैं अपने क्रेडिट कार्ड की पेमेंट करूं जिससे मुझे कोई भी लेट फी या कोई पेनल्टी नहीं देना होगा या फिर मेरा पेमेंट जो है वो फेल नहीं हो। तो इस वीडियो में मैं आपको क्लियरली बता दूंगा कि आपको कहां से पेमेंट करना है जहां से कि आपका इंस्टेंट जो है वो सेटल हो जाएगा और कोई भी लेट फी प्रोसेस या फिर फेल होने के चांसेस नहीं होंगे। साथ में आपको यह भी बताऊंगा कि कौन से ऐसी जगह है जहां से आपको फिलहाल पेमेंट नहीं करनी है। आपको मालूम होगा कि 1 जुलाई 2024 से RBI का जो है नया रूल आया है क्रेडिट कार्ड पेमेंट को लेकर के, जिसमें जितने भी फिनटेक कंपनी है उनको अभी होल्ड कर दिया गया है, खास करके उन बैंकों के लिए जो BBPS के साथ रजिस्टर्ड नहीं है। यानी कोई भी थर्ड पार्टी ऐप कहीं से भी अगर आप अभी तक पेमेंट कर रहे थे, चाहे वो cred हो, cheq हो, PhonePe, Paytm, गूगल पे या फिर इस तरह के कोई भी प्लेटफॉर्म जहां से आप अपने क्रेडिट कार्ड का पेमेंट कर रहे थे, तो फिलहाल के लिए उसको रोक दें। और सबसे पहले ये चेक करें कि क्या आपका जो बैंक है वो BBPS के साथ रजिस्टर्ड है या नहीं है। अगर रजिस्टर्ड है तो आप बेझिझक पेमेंट कर सकते हैं, लेकिन इससे पहले आपको चेक करना बहुत जरूरी है। टोटल 8 बैंक BBPS के साथ रजिस्टर्ड थे, जिसमें कुछ बड़े बैंक हैं जिनका नाम अभी भी नहीं है, जैसे कि Axis Bank और HDFC Bank. अभी नया नया जो BBPS के साथ रजिस्टर्ड हुआ है वो है icici bank. ICICI bank ने रजिस्टर्ड कर लिया है, तो आप इनका पेमेंट जो है आप कहीं से भी कर सकते हैं। फिलहाल इस महीने आप अपना जो पेमेंट है वो क्रेडिट कार्ड के प्लेटफॉर्म से ही करें, यानी आपका जिस बैंक का क्रेडिट कार्ड है उस बैंक के या तो नेट बैंकिंग से आप अपना पेमेंट करें या फिर उसके क्रेडिट कार्ड का जो ऐप दिया गया होगा आपको, जैसे कि sbi में दिया गया है sbi card, HDFC का माई कार्ड्स है, इस तरह के जो भी ऐप है आपको प्रोवाइड किया गया है जहां से आप अपने क्रेडिट कार्ड का पूरा स्टेटमेंट चेक करते हैं, वहां जाके आप डायरेक्टली पेमेंट करें। वहां से पेमेंट करने पे आपका जो पेमेंट है वो इंस्टेंट सेटल हो जाएगा। लेकिन ध्यान रखना है कि इस महीने, कम से कम इस महीने आपको किसी भी फिनटेक कंपनी यानी किसी भी थर्ड पार्टी ऐप के थ्रू पेमेंट नहीं करें। मैं अपने बारे में बताता हूं, मेरे पास Axis Bank का कार्ड है जिसका मैंने पेमेंट किया 29 जून को, और ये जो पेमेंट है मैंने cred से किया क्योंकि ये 1 जुलाई से नियम चेंज होने वाला था, तो मैंने सोचा कि पहले मैं कर देता हूं और ये सेटल हो जाएगा, लेकिन मेरे साथ ऐसा नहीं हुआ। 29 जून को मैंने पेमेंट किया, ये प्रोसेस में चला गया। प्रोसेस में जाने के बाद ये ना तो 30 जून, जून को ये हुआ और 1 जुलाई को, जैसे ही 1 जुलाई आया मेरा जो पेमेंट है वो फेल हो गया और मेरा ड्यू डेट जो है वो 3 जुलाई था। तो मैंने तुरंत ही इसका पेमेंट दोबारा से किया Axis Bank के ऐप से। जी हाँ, Axis Bank के ऐप से मैंने किया और वो इंस्टेंट सेटल हो गया। तो मैं आपसे भी रिक्वेस्ट करूंगा, आपका जो क्रेडिट कार्ड का पेमेंट है वो डायरेक्टली या तो नेट बैंकिंग से करें या फिर आपको मोबाइल ऐप जो प्रोवाइड कराया गया है उस बैंक के थ्रू, उसी से आप अपना पेमेंट करें। तो इससे आपका कोई भी नुकसान नहीं होगा, किसी भी तरह की कोई पेनल्टी नहीं देनी होगी। और साथ में ये चेक कर ले कि कौन-कौन से बैंक जो है वो रजिस्टर्ड हैं।
अगर ऐसा है तो आप कहीं से भी पेमेंट कर सकते हैं। और ये वो सभी बैंक की लिस्ट है जो BBPS के साथ रजिस्टर्ड है। अगर इसके कार्ड आपके पास है, इन सभी बैंक में से किसी भी बैंक का कार्ड है, तो आप बेझिझक कहीं से भी अपना पेमेंट कर सकते हैं। चाहे आप PhonePe से कर सकते हैं, CRED से कर सकते हैं, cheq से कर सकते हैं, Paytm, गूगल पे, किसी भी यूपीआई ऐप से कहीं से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। कुछ लोगों का पेमेंट जो है वो CRED से भी एक्सेप्ट हो रहा है, लेकिन आप ऐसा रिस्क नहीं लें। हो सकता है कि आपका ड्यू डेट बहुत नजदीक हो और आपने पेमेंट कर दिया हो और आपका पेमेंट अगर फेल हो गया तो इसका आपको भरपाई करना होगा और ये बहुत महंगा पड़ सकता है आपके लिए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए thank you so much. मिलते हैं अगली वीडियो में।